आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। हाँ जी, आप लोगों के लिए खुशखबरी है और वो भी दिल्ली से। हाँ जी, दिल्ली से खुशखबरी है। 31 अक्टूबर 2023 को एक सर्कुलर आया और इसने बहुत सारा रिलैक्सेशन आप लोगों को दे दिया। हो क्या रहा था कि 17-18 के लिए जो नोटिस आ रहे थे, 17-18 के लिए दिल्ली में जो नोटिस आ रहे थे उसमें हमने वीडियो बनाकर भी बताया था कि काफ़ी सारे नोटिस गलत है। तो उस पर कई बार बड़ा दुख होता था, असेसी का टाइम वेस्ट होता था, प्रोफेशनल का टाइम वेस्ट होता था। तो डिपार्टमेंट ने, हाँ जी, दिल्ली के डिपार्टमेंट ने इस पर एक सख्त एक्शन लिया है। क्या सख्त एक्शन लिया है जरा समझिएगा और कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा, क्या इस तरह का सर्कुलर, इस तरह का instruction क्या पूरे देश के लिए नहीं आना चाहिए? ठीक है ना। इन्होंने क्या बोला है कि भाई प्रॉपर ऑफिसर जो है सो कॉज नोटिस इशू कर रहे हैं 17-18 के, सेक्शन 73(8 में कर रहे हैं, ठीक है ना। लेकिन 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 कई बार क्या हो रहा है कि वो टाइम नहीं दे रहे। तो उन्होंने कहा कि भाई जब आप ये नोटिस इशू करो तो कम से कम 30 दिन का टाइम दो, कम से कम 30 दिन का टाइम पीरियड दो कि जिससे कि असेसी जो है रिप्लाई फाइल कर सके। और इसके साथ साथ जो कि सेक्शन 75(4 में लिखा हुआ है, पर्सनल हेयरिंग देना जरूरी है किसी भी एडवर्स ऑर्डर के पास करने से पहले। आपने अगर हमारी शॉर्ट वीडियो देखी है तो उसमें हमने बताया है कि सेक्शन 75(4 में किसी भी एडवर्स ऑर्डर के देने से पहले उन्हें एक पर्सनल हेयरिंग देना जरूरी है। इसके अलावा कई बार क्या हो रहा है कि पर्सनल हेयरिंग वो क्या देते हैं, वो रिप्लाई की डेट देते हैं कि भाई आप अपना रिप्लाई कर दो 2 नवंबर को और पर्सनल हेयरिंग करवा दो 26 अक्टूबर को। तो डिपार्टमेंट ने बोला ये चीज़ कि भाई साहब ये क्या कर रहे हो, जब तक सामने वाले ने रिप्लाई करा ही नहीं तो पर्सनल हेयरिंग का बात की, पर्सनल हेयरिंग का कोई पर्पस सॉर्ट आउट ही नहीं होता। तो पर्सनल हेयरिंग हमेशा रिप्लाई की डेट के बाद की दो, जैसे ही असेसी रिप्लाई कर दे उसके बाद की डेट की पर्सनल हेयरिंग आपको देनी है, उससे पहले की पर्सनल हेयरिंग देने का कोई सेंस बनता ही नहीं है। तो क्या लिखा, it has been observed that in some cases show cause notice have been issued fixing date of personal hearing before the expiry of 30 days, कि भाई 30 दिन से पहले की पर्सनल हेयरिंग का टाइम दे दिया। It is hereby clarified that personal hearing before filing any written reply would not serve any useful purpose. उससे कोई भी पर्पस सॉर्ट आउट नहीं होता। ये बात भी मैंने आपको अपने पहले classes में बता चुका हूँ। और अगर आपने अभी तक हमारी classes ज्वाइन नहीं करी तो सैटरडे संडे को हमारी classes चल रही है, ठीक है ना, शाम को चलती है। हमारा ऐप Download करके उसे परचेज कर लो। इसके अलावा इन्होंने क्या लिखा हुआ है, इसके अलावा इन्होंने लिखा हुआ है कि भाई तुमने पहले क्या करा, तुमने पहले क्या करा कि एस एम टी 10 दे दिया, सामने वाले ने उसका A S M T 11 पे रिप्लाई दे दिया, आपने प्रोसीडिंग ड्रॉप कर दी A S M T 12 करके। अब उसके बाद आप दोबारा से शो कॉज नोटिस कर रहे हो। जब सारा मैटर यहाँ पर सॉर्ट आउट हो गया, A S M T 12 issue हो गया, तो तब उसके बाद आपको कोई नोटिस देने की आवश्यकता नहीं है, कम से कम उन पॉइंटों पर तो नहीं है जो आपने पहले ही A S M T 10 में कवर कर लिए। और जहां पर ऑडिट प्रोसीडिंग कंप्लीट हो गई है, सारी चीज़ें हो चुकी है, तो वहां पर भी, वहां पर भी नोटिस देने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो इन्होंने कुछ instruction अपने GST ऑफिसर्स को दिए कि भाई आप नोटिस इशू करने से पहले इन बातों का ध्यान रखना। ये ताज़ा ताज़ा आया है 1 नवंबर 2023 को, ताज़ा ताज़ा आपको ये वीडियो मिल रही है, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, in this regard the following clarification are issued. क्या इशूड की गई है, cases where notice have been issued after the completion of audit, ठीक है ना, S C N need to be withdraw, कि अगर ऑडिट कंप्लीट हो गया है तो आपने जो शो कॉज नोटिस दिया है आप उसे विड्रॉ कर लो, ठीक है ना जी। और जहां पर A S M T 10, 11, 12 हो चुका है और वहां पर जो matter A S M T 10, 11, 12 में कवर हो चुके हैं, आप उनके केस पर दोबारा से शो कॉज नोटिस ना करो। और हाँ, तीसरे पॉइंट पे बड़ा इंपॉर्टेंट डिस्कशन करा इन्होंने। आपने देखा होगा हाल फिलहाल में हमारे यूट्यूब चैनल पे वीडियो थी सेक्शन 17(5 को लेकर, रूल 42, 43 को लेकर, क्योंकि आजकल हॉट टॉपिक बना हुआ था। तो इन्होंने कहा कि भाई आईटीसी रिवर्सल के केस में प्रॉपर ऑफिसर को पूरी वेरिफिकेशन करनी है कि भाई टैक्सेबल सप्लाई कितनी है, नॉन टैक्सेबल सप्लाई कितनी है, नॉन बिजनेस पर्पज में आईटीसी कितना यूज हुआ, पर्सनल पर्पज में कितना यूज हुआ, एग्जाम सप्लाई में कितना यूज हुआ। वो क्या कर रहे हैं नोटिस के अंदर, नोटिस के अंदर ये लोग कर रहे थे कि सारा आईटीसी बोल देते थे ये पर्सनल पर्पज के लिए है, ये एग्जाम्प्ट पर्पज के लिए है, या रेशियो बना दिया करते थे, सारे को कॉमन आईटीसी डाल लेते। तो उन्होंने कहा भाई ऐसा मत करो, प्रॉपर ऑफिसर ड्यू वेरिफिकेशन करो। अब पता नहीं है कैसे करेंगे ड्यू वेरिफिकेशन, लेकिन उन्होंने बोला है कि भाई रूल 42, 43 पढ़कर, सेक्शन 17(1, 17(2 पढ़कर ही नोटिस दो। कोई व्यक्ति अगर एग्जाम्प्ट और टैक्सेबल में सप्लाई कर रहा है, उसका सारा आईटीसी या प्रोपोर्शनेट आईटीसी रिवर्स मत करो, पहले उससे पूछो, पहले ये वेरीफाई करो कि भाई आपने टैक्सेबल सप्लाई ठीक है करी, उसके लिए टैक्सेबल इनपुट यूज करा, लेकिन एग्जाम्प्ट सप्लाई जो करी उसमें कितना टैक्सेबल यूज करा, ये सारी चीज़ें बताओ। इसके अलावा 17(5 के अंदर आप ब्लॉक कर दे रहे हो आईटीसी को। किसी व्यक्ति ने कुछ भी फर्नीचर खरीदा है, कुछ भी इलेक्ट्रिक गुड्स खरीदे, तो आप 17(5 में एस, एच एस एन और एस एस सी के बेसिस पर आईटीसी ब्लॉक कर दे रहे हो, ये भी गलत है, ठीक है ना। और दूसरी चीज़, जिस व्यक्ति ने आईटीसी लिया और सप्लायर का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया, सप्लायर का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया तो आप आईटीसी फिर डिसअलाउ कर दे रहे हो, तो ये बात भी गलत है। तो इन्होंने क्या बोला कि भाई आप जो डिसीजन लो वो केस टू केस बेसिस पे लो, केस टू केस बेसिस पे लो, हर केसेस में डिमांड मत निकालो। तो यहाँ से बड़ा रिलैक्सेशन मिलने वाला है, ठीक है ना जी। और यहाँ पर इन्होंने बोला कि पर्सनल हेयरिंग दो तीस दिन के बाद, और उसके बाद ऑर्डर निकालने से पहले आप सेवेंटी फाइव फोर में पर्सनल हेयरिंग दो। और जो पर्सनल हेयरिंग हो रही है, अब ये नहीं कि असेसी चला गया पर्सनल हेयरिंग करने, समय है पर्सनल हेयरिंग में बारह बजे, उसे कह रहे हैं चार बजे आओ, चार बजे चला गया वो, चार बजे उसकी बात सुन ली और कहा तुम जाओ, ऐसा नहीं। वो कह रहे एक फ़ाइल बनाओ, उस फाइल के अंदर लिखो कि कौन व्यक्ति आया था, कपिल जैन आया था, कपिल जैन से क्या क्या डिस्कशन हुआ पर्सनल हेयरिंग में, उसे पूरा रिकॉर्ड और डॉक्यूमेंट करो, ठीक है ना जी। और यहाँ पर इस चीज़ को भी बोला है कि अगर तुम्हारे को नोटिस का रिप्लाई आने के बाद या नोटिस इशू करने के बाद या किसी भी पॉइंट पर ऐसा लगे कि अब इसकी प्रोसीडिंग ड्रॉप कर देनी चाहिए, तो आप सिंपल सा प्रोसीडिंग ड्रॉप कर दो, ठीक है ना। असेसी को परेशान मत करो, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, ठीक है ना, यहाँ पर क्या हो रहा है, असेसी का हरासमेंट हो रहा है। यहाँ पर क्या हो रहा है, असेसी का हरासमेंट हो रहा है। तो आप असेसी का हरासमेंट मत करो, जो उसकी प्रोसीडिंग है ड्रॉप कर दो और उसके साथ उसे इन्फॉर्म कर दो। और इसके अलावा इन्होंने बोला है कि भाई अगर आपने किसी ने ये चीज़ें नहीं करी तो उस पर स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा, उसे स्ट्रिक्टली फॉलो करना है सारे डिपार्टमेंट ऑफिसर को। तो भाई अब दिल्ली वालों को तो रिलैक्स मिल जाएगा, दिल्ली वालों को पॉल्यूशन से रिलैक्स मिले ना मिले, लेकिन यहाँ पर अब इन नोटिस से रिलैक्स मिल जाएगा। और जब आप इनका रिप्लाई बनाने जाओगे तो इस वाले instruction को अपने नोटिस के रिप्लाई में ज़रूर लिख लेना, जिससे कि आपके नोटिस में थोड़ा सा वजन आ जाए। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना, साथ में ये भी लिखकर बताना कमेंट बॉक्स में कि क्या ये वाली instruction पूरे इंडिया में आनी चाहिए या नहीं आनी चाहिए, ठीक है ना जी। और आपको हमारा कोर्स कैसा लगता है, आपने हमारा ऐप Download करा, उसमें आपको Free Course कैसा लगा, ये सारी चीज़ें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। इस वीडियो को देखने के लिए, इतना प्यार देने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.